StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, आप सबने दुनिया की सबसे फेमस वेब सीरीज को देखा या फिर इसके बारे में सुना जरूर होगा। नहीं नहीं, आज हम इस वेब सीरीज का रिव्यू नहीं करने वाले हैं, बल्कि देश की एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जो Game of Thrones web series से काफी मिलती जुलती है। देखिए, गेम ऑफ थ्रोन्स में जहां जॉन स्नो की द नॉर्थ किंगडम, थियोन ग्रेजॉय का आयरन आइलैंड्स और डॉन जैसी सेवन अलग अलग किंगडम्स होती हैं, ठीक वैसे ही हमारे इस खूबसूरत से नॉर्थ ईस्ट में भी सेवन सिस्टर्स हैं, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। आपने देखा होगा जैसे गेम ऑफ थ्रोन्स में बहुत सारे हाउसेज होते हैं, यानी कि स्टार्क्स, लैनिस्टर्स और टारगेरियंस। ये सभी पावर के लिए फाइट करते रहते हैं। लगभग कुछ ऐसी ही सिचुएशन हमारे नॉर्थ ईस्ट की भी है, बस यहाँ पर हाउसेज की जगह tribes होती हैं और यहाँ भी ठीक वैसे ही पावर स्ट्रगल की कहानी लॉन्ग टाइम से चली आ रही है। स्वागत है आप सभी का StudyIQ में। Anurag Pandey नाम है हमारा, एंड आई होप आपको हमारी आज की इस कहानी का कॉन्टेक्स्ट समझ आ गया होगा। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो को कंटिन्यू करें उससे पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। दरअसल ias की तैयारी को अब और भी अफोर्डेबल एंड कॉम्प्रिहेंसिव बनाने के लिए StudyIQ आपके लिए लाया है P two I, that means prelims to interview programme 2024। दोस्तों, इसके जरिए आप प्रीलिम्स, मेंस एंड इंटरव्यू यानी UPSC एग्जाम के तीनों स्टेज की तैयारी एक साथ कर सकते हैं। UPSC सिलेबस को कंसीडर करते हुए इस बैच में आपको लाइव क्लासेस के through basic to advance cover कराया जाएगा। साथ ही mentorship, test series, crash course, notes और बुक्स, ये सब कुछ भी आपको इस बैच में मिल रहा है। C I S live prelims to interview 2024 batch को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं और आप अनुराग लाइव कूपन कोड का इस्तेमाल करते हैं तो इस बैच की टोटल फीस 45,000 की बजाय आप इसे 29,999 का अवेल कर सकते हैं। इस बैच से रिलेटेड अधिक जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए कोर्स से रिलेटेड पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अगर 2011 सेंसस की माने तो नॉर्थ ईस्ट में 135 रिकॉग्नाइज्ड ट्राइबल कम्युनिटी हैं जिन्हें शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा मिला हुआ है। देखा जाए तो पूरे नॉर्थ ईस्ट में इनकी संख्या 12.5 मिलियन के आसपास है और देश के कुल आदिवासियों में से 12% से ज़्यादा की आबादी इन्हीं इलाकों में बसती है। वैसे तो पूरे नॉर्थ ईस्ट में आज 200 से ज़्यादा रिकॉग्नाइज्ड और अनरिकॉग्नाइज्ड Tribal Communities हैं जो ज़्यादातर हिल फॉरेस्ट एरियाज में आइसोलेटेड रहते हैं।
और जो अपने ही रूल, अपने भगवान, अपने कानून और अपने ही कल्चर में विश्वास रखते हैं। आपको बता दें कि नॉर्थ ईस्ट के कुछ इलाके ऐसे भी हैं जहां पर आज भी मेजॉरिटी पॉपुलेशन शेड्यूल्ड tribes की ही है, जैसे कि मिजोरम, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों, नॉर्थ ईस्ट असल में वहां की Tribal Communities की वजह से जाना जाता है, लेकिन शुरुआत से ही कम्युनिटीज न सिर्फ आपस में बल्कि एक साथ मिलकर भी भारत से अलग होने के एजेंडे के साथ वायलेंस और कॉन्फ्लिक्ट्स को बढ़ावा देती आई हैं। ऐसे में इस एजेंडे और कॉन्फ्लिक्ट्स को स्टेट वाइज समझने की कोशिश करते हैं और शुरुआत करते हैं मणिपुर से। दोस्तों, मणिपुर 1949 में इंडिया का हिस्सा बना, जो 1956 में एक यूनियन टेरिटरी की तरह कंसीडर किया गया और 1972 में ये एक फुल फ्लेज्ड स्टेट बन गया, जिसे North Eastern Areas Reorganisation Act 1971 के तहत एक राज्य का दर्जा दिया गया। आज यहाँ पर करीब 35 छोटी बड़ी Tribal Communities हैं, जिसमें तीन सबसे मेजर कम्युनिटीज यानी कि नागा, कुकी और मैतेई शामिल हैं और मणिपुर की बहुत सी Tribal Communities को इन्हीं के अंदर कंसीडर किया जाता है। दोस्तों, मैतेई यहाँ की मेजॉरिटी पॉपुलेशन है। देखा जाए तो इसमें भी दो ग्रुप्स हैं, जिसमें पहले ग्रुप को मैतेई कहते हैं जो धर्म से हिंदू है, और दूसरे ग्रुप को मैतेई पेगन्स कहा जाता है जो बेसिकली मुस्लिम्स होते हैं। दोस्तों, मणिपुर की Tribal Communities में नागा और कुकी हिल ट्राइबल हैं, जबकि मैतेई लोग वैली में रहते हैं। अगर आप मणिपुर की geography को देखेंगे तो यहाँ का ज़्यादातर इलाका हिल एरिया है, जबकि वैली बहुत कम है। लेकिन उसके बावजूद मणिपुर की मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन वैली में ही रहती है, क्योंकि पहाड़ों पर रहने के लिए शेड्यूल्ड ट्राइब की लिस्ट में आना ज़रूरी होता है, जिस कैटेगरी में अभी तक सिर्फ नागा और कुकी कम्युनिटीज़ के लोग ही आते थे। दोस्तों, आज जो मणिपुर के हालात हैं और जिस तरीके से ये राज्य जल रहा है, उसके पीछे यही शेड्यूल्ड ट्राइब कैटेगरी ही जिम्मेदार है। दरअसल ऐसा इसलिए है क्योंकि बीते दिनों मणिपुर में रहने वाले मैतेई कम्युनिटी को भी इसी शेड्यूल्ड ट्राइब कैटेगरी में शामिल किए जाने की बात की गई, जिसे वहां की माइनॉरिटी कुकी ट्राइब के लोगों को यह लगने लगा कि उनके इंटरेस्ट के खिलाफ है। दोस्तों, मणिपुर की माइनॉरिटी tribes को यह लगने लगा था कि मैतेई को शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा मिलने के बाद अभी तक जो मैतेई लोग सिर्फ वैली की फर्टाइल लैंड पर कब्जा किए हुए थे, अब वो हिल एरियाज में भी दखल दे सकेंगे, जिससे कुकी कम्युनिटीज को नुकसान होगा। और इसी विवाद पर पूरा मणिपुर पिछले दो महीनों से लगातार हिंसा की घटनाओं का गवाह बना हुआ है। लेकिन दोस्तों, ऐसा भी नहीं है कि मणिपुर में यह पहली बार हो रहा है, बल्कि यहाँ पर अलग अलग कम्युनिटीज के बीच कई बार कॉन्फ्लिक्ट्स देखे गए हैं, जिसमें अगर कुछ बड़े कॉन्फ्लिक्ट्स पर नजर डालें तो सितंबर 1993 में नागाज और कुकीज के बीच का कॉन्फ्लिक्ट सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। दरअसल कुकी भी मणिपुर की एक ऐसी ट्राइबल कम्युनिटी है जो म्यांमार से लेकर बांग्लादेश तक से लगने वाले हिल एरियाज में फैले हुए हैं, जबकि नागा ट्राइब के लोग मणिपुर में नहीं बल्कि नॉर्थ ईस्ट के बाकी हिस्सों में भी रहते हैं। उस टाइम 13 सितंबर 1993 को नागा कम्युनिटी के एक रिबल ग्रुप यानी कि National Socialist Council of Nagaland ने 115 से ज्यादा कुकी लोगों को मार दिया था और इस पूरे विवाद में 230 से ज्यादा लोगों की जान गई, वन लाख से ज्यादा कुकीज को डिस्प्लेस्ड होना पड़ा और इन सब का रूट कॉज जमीन विवाद से जुड़ा था, जिसमें कुकीज मणिपुर के कई ऐसे हिस्सों को भी अपना कह रहे थे जिसे नागा ट्राइब के लोग ग्रेटर नागालिम का हिस्सा मानते थे।
दोस्तों, ये विवाद आज से नहीं बल्कि कॉलोनियल एरा से चलता आ रहा है। देखा जाए तो कुकी नागा और कुकी मैतेई के अलावा मैतेई ग्रुप के हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटीज में भी कॉन्फ्लिक्ट्स हो चुके हैं। और इस तरह से देखें तो मणिपुर की जो तीन मेजर Tribal Communities हैं उनके बीच कॉन्फ्लिक्ट्स कई बार देखने को मिल चुका है और आज भी वहां पर कुछ ऐसा ही हो रहा है। दोस्तों, आज मणिपुर पर तो पूरी दुनिया की नजरें हैं, लेकिन नॉर्थ ईस्ट के और भी ऐसे स्टेट हैं जहां के ट्राइबल्स के बीच कॉन्फ्लिक्ट्स और सेपरेशन की भावनाएं बहुत ही क्लियरली नजर आती हैं और इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है नागालैंड। दोस्तों, दिसंबर फर्स्ट 1963 को भारत के सिक्सटीन्थ स्टेट के रूप में नागालैंड अपनी एग्जिस्टेंस में आया, जहां पर मेनली नागा कम्युनिटीज के लोग रहते हैं। इस स्टेट की टोटल पॉपुलेशन में 90% हिस्सा नागा जनजाति के लोगों का ही है। लेकिन ऐसा नहीं है कि नागा लोग सिर्फ नागालैंड में ही रहते हैं, बल्कि नॉर्थ ईस्ट के कई राज्यों में उनकी कम्युनिटीज बहुत पहले से ही रहती चली आई है और इसीलिए नागा जनजाति शुरू से ही नागा ट्राइबल्स और उनके रीजन्स को मिलाकर एक अलग ऑटोनॉमस ग्रेटर नागालिम बनाने की मांग करते रहते हैं, जिसका साधारण अर्थ यह है कि पूर्वोत्तर भारत से लेकर म्यांमार के इलाके तक बसे सभी नागा जनजाति का एक अपना राज्य हो। शुरुआत में तो ये मांग उठती थी कि ग्रेटर नागालिम भारतीय राज्य से अलग हो, लेकिन बाद में ये मांग भी उठने लगी कि ये भारत के अंदर एक ऑटोनॉमस स्टेट हो और इसी मांग की वजह से नागा लोग नॉर्थ ईस्ट के दूसरे ट्राइबल ग्रुप से भी कॉन्फ्लिक्ट करते हैं, क्योंकि दूसरे ट्राइबल ग्रुप उन इलाकों को अपना बताते हैं जिसे ग्रेटर नागालिम का हिस्सा माना जाता है। जैसा कि हमने आपको मणिपुर के केस में नागा और कुकी के कॉन्फ्लिक्ट के समय ये बताया था कि कुकी उन जगहों को अपना कहते हैं जिसे नागा ग्रेटर नागालिम का हिस्सा मानते हैं। अपनी इसी मांग को पूरा करने के लिए नागालैंड से कई मिलिटेंट ग्रुप्स भी समय समय पर भारत के खिलाफ सालों से हिंसक लड़ाई लड़ते आए हैं, जैसे Naga National Council NNC, National Socialist Naga Federal Government और नागा फेडरल आर्मी। इन सारे रिबल ग्रुप्स का मेन एम सिर्फ और सिर्फ नागा कम्युनिटी के लिए एक अलग राज्य या फिर देश बनाना रहा है। देखा जाए तो उनकी लड़ाई आमतौर से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से रही है, जिसे खत्म करने के लिए सरकार की ओर से कई बार पीस अकॉर्ड करने की कोशिश की गई। दोस्तों, 1997 में National Socialist Council of Nagaland ने सीज फायर का ऐलान तो कर दिया, लेकिन उसके बाद भी शांति नहीं बन पाई। देखा जाए तो ऐसा ही कुछ 2015 में भी हुआ, जब बीजेपी सरकार के साथ इसी ग्रुप के लोगों ने पीस अकॉर्ड पर साइन तो कर दिया, लेकिन उसके बाद भी वो शांति पूरे तरीके से नागालैंड में नहीं आ पा रही है जिसकी कल्पना की गई थी। दोस्तों, नागालैंड के बाद त्रिपुरा की बात करें तो त्रिपुरा में ट्राइबल्स की पॉपुलेशन औसतन कम है। यहाँ पर सिर्फ 32% के आसपास ही ट्राइबल कम्युनिटी के लोग रहते हैं। देखा जाए तो त्रिपुरा की सबसे बड़ी ट्राइबल कम्युनिटी त्रिपुरीज ही हैं, जिनके नाम पर राज्य का नाम पड़ा। वैसे तो त्रिपुरा आज़ादी के बाद से ही भारत का हिस्सा बन गया था, लेकिन इसे भी 1972 में एक स्टेट के तौर पर पहचान मिली, जबकि उससे पहले त्रिपुरा एक यूनियन टेरिटरी की तरह रहा।
दोस्तों, अगर आज़ादी के बाद इस रीजन की डेमोग्राफी को देखें तो पहले यहाँ पर नॉन ट्राइबल लोगों की संख्या उतनी नहीं थी, लेकिन 1947 के विभाजन और फिर 1971 के बांग्लादेश बनने के दौरान इलीगल बंगाली माइग्रेंट्स त्रिपुरा में बड़ी संख्या में आ बसे, जिस वजह से वहां की त्रिपुरी कम्युनिटी को हिल्स एरिया की ओर शिफ्ट होने के लिए मजबूर होना पड़ा। साथ ही बंगाली इमिग्रेंट्स का स्टेट पॉलिटिक्स में भी दखल बढ़ता गया, जो वहां के ट्राइबल ग्रुप्स को स्टेट में लगातार कमजोर करता रहा। और दोस्तों, आज भी वहां पर इलीगल माइग्रेशन होता ही रहता है, जिस पर कई बार वहां के ट्राइबल लीडर्स ने होम मिनिस्ट्री को इन्फॉर्म भी किया है। देखा जाए तो त्रिपुरा में शुरुआत से ही इमिग्रेशन के ऊपर सरकार उतनी सख्ती से पेश नहीं आई है और इसीलिए इंडियन नेशनलिज्म की जगह वहां के लोगों में त्रिपुरा को इंडिया से अलग करने के लिए त्रिपुरा नेशनलिज्म का भाव पनपने लगा। इसमें नॉर्थ ईस्ट के बाकी राज्यों में बढ़ रहे सेपरेटिज्म का इन्फ्लुएंस भी देखा गया और इस तरह से त्रिपुरा में आज भी ट्राइबल वर्सेस बंगालीज का कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है। दोस्तों, कुछ मिलिटेंट्स ग्रुप की बात करें तो Tripura National Volunteers, National Liberation Front of Tripura and All Tripura Tiger Force जैसे ग्रुप्स में से कुछ तो त्रिपुरा को इंडिया से अलग करना चाहते हैं और कुछ इंडिया का ही पार्ट बने रहना चाहते हैं। लेकिन ये सभी रिबल ग्रुप्स बांग्लादेशी इमिग्रेंट्स के खिलाफ एक कॉमन स्ट्रगल में शामिल हैं। इन्हीं बढ़ते रिबल ग्रुप्स को देखते हुए बांग्लादेशी इमिग्रेंट्स ने भी खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए एक अलग ग्रुप बना लिया है, जो यूनाइटेड बंगाली लिबरेशन फ्रंट के नाम से त्रिपुरा में काम करता है। देखा जाए तो दोनों तरफ के रिबल ग्रुप्स अक्सर छोटे-छोटे मुद्दों पर भी आपस में वायलेंट एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहते हैं, जिस वजह से त्रिपुरा एक कॉम्प्लेक्स कॉन्फ्लिक्ट में आज तक फंसा हुआ है। दोस्तों, त्रिपुरा जैसे कुछ हालात मेघालय के भी हैं। मेघालय भी एक ट्राइबल मेजॉरिटी वाला स्टेट है, जिसे 1972 में असम से अलग करके बनाया गया था। मेघालय भी त्रिपुरा की तरह से बांग्लादेशी माइग्रेशन का शिकार रहा है और ऐसा इसलिए है क्योंकि बांग्लादेश के साथ यह स्टेट करीब 433 किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करता है। दोस्तों, ट्राइबल्स के साथ ही यहाँ पर बंगाली, मारवाड़ी, बिहारी और नेपाली लोग भी रहते हैं, लेकिन यहाँ पर 86.5% की पॉपुलेशन इंडिजीनियस ग्रुप की ही है और यही वजह है कि मेघालय में खासीज, जैंतियाज और गारोस जैसी कम्युनिटीज हैं। ऐसे में बांग्लादेशी माइग्रेंट्स के लिए यहाँ के कई ट्राइबल यूनियन बार बार कंसर्न जाहिर करते रहे हैं और देखा जाए तो इसकी शुरुआत 1978 से ही हो गई थी। इसके साथ ही बाकी के स्टेट से भी लोग मेघालय में आने लगे। ऐसे में बहुत से रिसोर्सेज पर आउटसाइडर्स अपना कब्जा करने लगे और इसी के चलते मेघालय की राजधानी शिलोंग में बीते 40 सालों में कई बार वायलेंस देखा जा चुका है, जिसमें 1979 में बंगालीज को टारगेट किया गया, 1987 में नेपालियों के खिलाफ वायलेंस हुए और 1992 में ट्राइबल्स ने बिहारियों के खिलाफ हिंसा की। रिसेंट एग्जाम्पल की बात करें तो 2018 में शिलोंग एक बार फिर से वायलेंस का शिकार हुआ था और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि वहां की ट्राइबल कम्युनिटी खासीज और पंजाब ओरिजिन दलित सिख्स आपस में भिड़ने लगे थे। ऐसे में दोस्तों, हम ये समझ सकते हैं कि त्रिपुरा और मेघालय में कॉन्फ्लिक्ट का रीजन सिर्फ और सिर्फ आउटसाइडर्स का इलीगल माइग्रेशन है। लेकिन एक और जहां त्रिपुरा में ट्राइबल्स माइनॉरिटीज में हैं, वहीं मेघालय में वो मेजॉरिटी में है, जो इन दोनों राज्यों के कॉन्फ्लिक्ट्स को डिस्टिंग्विश करता है।
साथ ही अगर ट्राइबल्स के आपसी कॉन्फ्लिक्ट की बात करें तो मेघालय में खासी, जैंतिया और गारो जनजाति के बीच स्ट्रगल देखने को मिलता रहता है। दोस्तों, इंटर ट्राइबल कॉन्फ्लिक्ट की शुरुआत मेघालय में 1992 से देखने को मिलती है, जब हिन्यूट्रेप नेशनल लिबरेशन काउंसिल को बनाया गया था। कहा जाता है कि ग्रुप ही मेघालय का पहला एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप बना। दरअसल हिन्यूट्रेप नेशनल लिबरेशन काउंसिल खासी और जैंतियाज कम्युनिटी के लोगों की आवाज उठाता था। दूसरी ओर गारो कम्युनिटी के लोगों की बात रखने के लिए और उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए अचिक नेशनल वॉलंटियर्स काउंसिल को गारो कम्युनिटी के लोगों के द्वारा बनाया गया। देखा जाए तो दोनों ही कम्युनिटी के रिबल ग्रुप्स अपनी अपनी डोमिनेंस को बरकरार रखने के लिए आसपास के स्टेट के मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर भी काम करने लगे और फिर 2009 में एक और नया ग्रुप बना जिसका नाम था गारो नेशनल लिबरेशन आर्मी। दोस्तों, इस ग्रुप का मकसद था गारो लोगों के लिए एक अलग गारो लैंड बनाना। इनकी वायलेंट एक्टिविटीज को देखते हुए भारत सरकार ने उसी साल इस ग्रुप को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दिया था। उससे पहले भी इंडियन गवर्नमेंट मेघालय में रेबल ग्रुप को खत्म करने के लिए लगातार काम कर रही थी और इसीलिए 2007 में हिन्यूट्रैप नेशनल लिबरेशन काउंसिल के बड़े मिलिटेंट ने सरेंडर कर दिया, जिससे जैंतियाज और खासी कम्युनिटी की वायलेंट एक्टिविटीज कम हो गई। दोस्तों, उसके बाद गारो के rebel group Achik national volunteers council ने भी 2014 में सेंट्रल गवर्नमेंट और मेघालय गवर्नमेंट के साथ समझौता कर लिया। हालाँकि गारो नेशनल लिबरेशन आर्मी अभी भी मेघालय में एक्टिव है, लेकिन मेघालय गवर्नमेंट वहाँ से मिलिटेंसी के खत्म होने का दावा करती है। दोस्तों, आइए मेघालय के बाद अरुणाचल प्रदेश के एथनिक कॉन्फ्लिक्ट पर एक नजर डालते हैं। दोस्तों, अगर अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो पहले ये भी असम का हिस्सा था, जिसे नेफा यानी कि नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी के नाम से जानते थे। अरुणाचल प्रदेश में एथनिक वायलेंस के साथ ही साथ चाइना का इंटरेस्ट भी उसे नॉर्थ ईस्ट में एक रेड जोन बना देता है। दोस्तों, 1962 में भी एक बार को चाइना नेफा के बदले अक्साई चिन को छोड़ने को तैयार हो गया था, लेकिन भारत इसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हुआ और इसीलिए आज अक्साई चिन इंडिया का पार्ट नहीं है, बल्कि नेफा अरुणाचल प्रदेश के नाम से भारत का एक राज्य बना हुआ है, जहाँ पर 79% ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है, जहाँ के सिर्फ 68.79% ट्राइबल्स को शेड्यूल्ड tribes की कैटेगरी में शामिल किया गया है। देखा जाए तो अरुणाचल प्रदेश में 26 मेजर tribes और बहुत सी सब tribes हैं। वैसे तो अरुणाचल प्रदेश में लोकल सेपरेटिस्ट या फिर एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन फ्लरिश्ड नहीं करते, लेकिन असम और नागालैंड के एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पर भी एक्टिव रहते हैं। दोस्तों, यहाँ पर बांग्लादेश से आए चकमा रिफ्यूजीज के बसने के कारण समय-समय पर कई वायलेंट इंसिडेंट्स जरूर होते रहे हैं। आपको बताते चलें कि national socialist council of Nagaland ही यहाँ का सबसे बड़ा सेपरेटिस्ट ऑर्गेनाइजेशन था। पर इन सब के बाद भी अरुणाचल प्रदेश आमतौर पर शांति रहता है, लेकिन आज वहां पर किडनैपिंग और फिरौती की घटनाएँ दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। सरकार के द्वारा ये कहा जाता है कि यहाँ पर एक्सट्रीमिस्ट और सेपरेटिस्ट से छुटकारा तो पा लिया गया है, लेकिन लोकल क्राइम अभी भी अरुणाचल की चुनौती है, जिसमें इंटर ट्राइबल कॉन्फ्लिक्ट भी एक बड़ा रोल प्ले करता है। दोस्तों, आइए बात करते हैं मिजोरम की। मिजोरम आज़ादी से पहले असम का ही हिस्सा था, जो 1972 में असम से अलग होकर एक यूनियन टेरिटरी के तौर पर रिकॉग्नाइज्ड हुआ, लेकिन बतौर स्टेट उसे ट्वेंटी फरवरी 1987 को रिकॉग्नाइजेशन मिली।
अगर यहाँ के मेजर ट्राइबल ग्रुप की बात करें तो उसमें मिजो सबसे पॉपुलर ट्राइबल ग्रुप है। हिस्टोरियन कई बार ऐसा मानते हैं कि मिजो लोग मंगोल लोगों के ही प्रीडिसेसर्स हैं। देखा जाए तो मिजोरम में मेनली लुशेई, रालते, हमार, पाहिते और पावी जैसी Tribal Communities पाई जाती हैं और स्टेट की पॉपुलेशन में 95 परसेंट हिस्सेदारी ट्राइबल्स की ही है। मिजोरम में एक्सट्रीमिज्म और कॉन्फ्लिक्ट्स की बात करें तो यहाँ पर इसकी शुरुआत 1955 से ही हो जाती है। देखा जाए तो 1955 में यहाँ पर मौतम फेमिन नाम का एक रिबेल ऑर्गेनाइजेशन बना। बाद में इसी का नाम मिजो नेशनल फेमिल फ्रंट हो गया और आगे चलकर इसे मिजो नेशनल फ्रंट के नाम से जाना गया। दोस्तों संगठन भी नॉर्थ ईस्ट के बाकी ट्राइबल ग्रुप्स की तरह मिजो लोगों के लिए एक अलग देश की मांग कर रहा था और इसीलिए 1972 में मिजोरम को एक यूनियन टेरिटरी के रूप में अलग किया गया था। वो भी इस वादे के साथ कि जल्दी उसे एक ऑटोनॉमस स्टेट बना दिया जाएगा। देखा जाए तो अप्रैल 1986 में मिजो नेशनल फ्रंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच पीस एकॉर्ड साइन हो गया और 1987 में मिजोरम को एक स्टेट डिक्लेयर कर दिया गया। लेकिन दोस्तों 2000 में यहाँ पर एक बार फिर से कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गई, जिसका मेन रीजन था त्रिपुरा से ब्रू कम्युनिटी के लोगों का मिजोरम में आकर बस जाना। दरअसल त्रिपुरा में ट्राइबल कॉन्फ्लिक्ट के चलते ब्रू लोगों को वहाँ से माइग्रेट होने पर मजबूर होना पड़ा। उसके बाद ये लोग त्रिपुरा से माइग्रेट होकर मिजोरम में एंटर करने लगे और ऐसा इसलिए था क्योंकि मिजोरम में 1986 से शांति बनी हुई थी, इसीलिए मिजोरम उनके लिए एक बेहतर जगह थी। लेकिन इसके बाद एक बार फिर से साल 2000 में मिजोरम में एक्सट्रीमिज्म की घटनाएँ शुरू हो गई, जिसमें सिक्योरिटी स्टाफ के सात जवान शहीद हो गए थे और चार सिविलियंस की भी मौत हो गई थी। लेकिन फ़िलहाल मिजोरम में अब इस तरह की घटनाएँ ना के बराबर हैं। दोस्तों, मिजोरम के बाद सेवन सिस्टर्स में सबसे आखिरी और सबसे बड़े राज्य की बात करें तो वो है असम, जिसे नॉर्थ ईस्ट के चार स्टेट्स बाद में अलग हुए। तो आइए असम के बारे में भी जान लेते हैं। दोस्तों, असम में विद्रोह की शुरुआत 1979 से हुई, जब यहाँ पर United Liberation Front of Assam यानी कि उल्फा बना। 1979 में ही ऑल स्टूडेंट्स असम यूनियन यानी कि आसू भी बना, जिसने असम में इलीगल इमिग्रेंट्स के खिलाफ प्रोटेस्ट शुरू कर दिया और एटीज के दशक तक आते आते उल्फा सबसे बड़ा एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बन गया था और असम के ज़्यादा से ज़्यादा युवा इस ग्रुप में जुड़ने लगे थे। दोस्तों, ये उल्फा ही था जो असम को एक अलग देश बनाने की डिमांड पर खड़ा हुआ था, जैसा कि नॉर्थ ईस्ट के बाकी स्टेट्स में भी उस वक्त देखने को मिल रहा था और इसीलिए 1990 में सरकार ने उल्फा को एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन मानते हुए उस पर बैन लगा दिया। लेकिन 1987 में ही All Bodo Students Union Bodo tribe के लिए एक अलग बोडोलैंड की मांग करने लगा। देखा जाए तो उसके बाद बोडो ट्राइब के कई एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बनते गए। उल्फा और बोडो के अलावा कार्बी और डिमासास ट्राइब ने भी अपने अपने ऑर्गेनाइजेशन बना लिए, जिसमें से कुछ ग्रुप्स की डिमांड थी कि असम को एक अलग देश बनाया जाए। वहीं कुछ सिर्फ़ अपने लिए और ज़्यादा अधिकार यानी कि राइट्स की डिमांड कर रहे थे। दोस्तों, पूरे नाइन्टीज के दशक तक असम इन्हीं एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की वजह से वायलेंस की आग में जलता रहा। लेकिन नाइन्टीज के बाद इन ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर सरकार और सिक्योरिटी फोर्सेस का एक्शन तेज हो गया, जिसका रिज़ल्ट ये हुआ कि बहुत से प्रोटेस्टर्स इंडिया छोड़कर बांग्लादेश चले गए, जबकि कुछ मारे गए और बहुतों ने सरेंडर कर दिया। साथ ही जो संगठन इसके बाद भी बचे रह गए, उनको शांत करने के लिए केंद्र सरकार और असम सरकार ने उनके साथ समझौता कर लिया।
दोस्तों, इस तरीके से देखें तो आज नॉर्थ ईस्ट के एक अशांत क्षेत्र होने के पीछे वहाँ की एथनिक डाइवर्सिटी एक बड़ा कारण है, लेकिन इन कॉन्फ्लिक्ट्स के अलावा कुछ और भी कारण हैं जो इस पूरे रीजन को अशांत बनाए हुए हैं। तो आइए एक नज़र उस पर भी डाल लेते हैं। दोस्तों 2019 और 20 के बीच एंटी सीए प्रोटेस्ट के दौरान असम और बांग्लादेश से सटे हुए बाकी के राज्यों में भी क्राइम देखने को मिला है। देखा जाए तो वैसे भी रीजन इलीगल इमिग्रेंट्स की वजह से क्रिमिनल एक्टिविटीज को फेस कर रहा है। साथ ही चाइना का अरुणाचल प्रदेश को अपना कहना और उसके कई गांवों को अपनी टेरिटरी में देखना भी नॉर्थ ईस्ट के एक बड़े हिस्से में टेंशन को क्रिएट करता है। साथ ही नॉर्थ ईस्ट के लोगों के बीच इंडियन गवर्नमेंट अपनी जगह बनाने में शुरुआत से ही नाकाम रही है, जिसमें 1958 में अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड के अशांत इलाकों के लिए पास किए गए आफ्सपा एक्ट ने एक बड़ा रोल प्ले किया है। दरअसल आफ्सपा एक्ट के तहत सरकार की ओर से सिक्योरिटी फोर्सेस को किसी को भी शक के बिना गिरफ्तार कर लेने और शूट कर देने की परमिशन दे दी गई थी, जिसे भले ही आर्मी ने जिम्मेदारी से संभाला होगा, लेकिन उसके बावजूद भी कई फेक अरेस्ट और एनकाउंटर की घटनाएं इस रीजन में बार बार देखने और सुनने को मिलती रहीं, जिस वजह से इंडियन गवर्नमेंट देखते देखते इस इलाके के लोगों के लिए दुश्मन बनती चली गई। दोस्तों, इन सब के अलावा ड्रग्स की इलीगल स्मगलिंग की वजह से भी इस इलाके में क्राइम ने अपनी जड़ें मजबूत की हैं और ऐसा इसलिए है क्योंकि म्यांमार के गोल्डन ट्रायंगल वाले इलाके से प्रोड्यूस होने वाली सिंथेटिक ड्रग्स को नॉर्थ ईस्ट के रास्ते से स्मगल किया जाता है, जिसमें वहां के लोकल लोग इसलिए भी इन्वॉल्व रहते हैं क्योंकि इसके लिए उन्हें ज्यादा पैसे मिलते हैं। दोस्तों, अगर इस तरह से देखें तो पिछले पचास सालों से देश के 7.9 परसेंट के ज्योग्राफिकल एरियाज में देश की 3.78 परसेंट की पॉपुलेशन लगातार सफर कर रही है। देखा जाए तो north east india की एक ऐसी हाई एनर्जी फ्यूल की तरह है जिसके इस्तेमाल से इंडियन इकोनॉमी 5 ट्रिलियन के अपने टारगेट को टच कर सकती है। और हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि रीजन नेचर का एक खूबसूरत तोहफा है। दोस्तों, यहाँ पर नेचुरल रिसोर्सेज और इंडस्ट्रीज के लिए जरूरी रॉ मटेरियल्स की भरमार है, जैसे कि coal, petroleum crude, natural gas, limestone, sillimanite, dolomite, uranium, china clay, kaolin, fuller's earth और फेल्डस्पर जैसे मिनरल्स के साथ ही साथ यहाँ पर चाय और बम्बू जैसे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट भी पाए जाते हैं। दोस्तों, इन सब के अलावा इस रीजन में बहने वाली ब्रह्मपुत्र और उसकी सहयोगी नदियों की मदद से हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट से बिजली बनाना बहुत ही आसान है, जिससे पावर डेफिशिएंसी को कम किया जा सकेगा। इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू के अलावा इस रीजन की स्ट्रेटेजिक लोकेशन भी इसे साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज से ट्रेड करने और चाइना पर नजर रखने के लिए बहुत जरूरी बनाती है। लेकिन देश के लिए इतने जरूरी हिस्से को सालों तक इग्नोर किया गया है, जिस वजह से आज वहां पर अशांति है। फिर भी दोस्तों, सरकार अगर इसे कंट्रोल करके सबका साथ और सबका विकास वाली नीति यहाँ पर भी लागू करती है तो न सिर्फ यहाँ के एथनिक टेंशन को कम किया जा सकेगा, बल्कि north east india के लिए एक बूस्टर साबित हो सकता है। साथ ही पूरा रीजन आज उन Tribal Communities की वजह से भी जाना जाता है जो प्रकृति के साथ अपने रिश्ते को बरकरार रखने के लिए डेवलपमेंट के खिलाफ प्रोटेस्ट करते हैं और इसी वजह से नॉर्थ ईस्ट को इंडिया का सबसे अशांत इलाका माना जाता है। हालांकि दोस्तों, पहले यहाँ पर सिचुएशन इससे बहुत अलग थी, क्योंकि ब्रिटिश शासन के दौरान इन इलाकों में नॉन इंटरफेरेंस का नियम लागू कर दिया गया था, जिसका मतलब ये था कि इस रीजन में किसी भी तरह का इंटरफेरेंस बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दरअसल अंग्रेज ऐसा इसलिए कर रहे थे क्योंकि वो नॉर्थ ईस्ट का इस्तेमाल रॉ मटेरियल के एक्सपोर्टर के तौर पर करते थे। लेकिन जब आज़ादी के बाद इन स्टेट्स को इंडिया में एक एक करके शामिल कर लिया गया तो ये सवाल उठने लगा कि आखिर इन स्टेट्स के ट्राइबल कल्चर को भारत में कैसे शामिल किया जाएगा, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के ट्राइबल्स अपनी कम्युनिटी और अपने कल्चर को बचाए रखने के लिए भारत के साथ जुड़ना नहीं चाहते थे, जिस वजह से नॉर्थ ईस्ट में सेपरेटिस्ट, एक्सट्रीमिस्ट और इंटर ट्राइबल वायलेंस बढ़ता रहा, जिसका सबसे रिसेंट एग्जाम्पल दोस्तों हमें मणिपुर में देखने को मिल रहा है, जहां मैतेई जैसी नॉन ट्राइबल कम्युनिटी कुकी जैसी ट्राइबल कम्युनिटी के बराबर ही अधिकार हासिल करने की मांग कर रही है। ऐसे में यह तय करना जरूरी है कि 200 से ज्यादा ट्राइबल कम्युनिटीज वाले नॉर्थ ईस्ट को सरकार पीसफुली आगे लेकर चले और मेनलैंड इंडिया के लोग भी उनकी संस्कृति और कल्चर का रिस्पेक्ट करें। वैसे दोस्तों, आपको हमारा ये खास एपिसोड कैसा लगा, साथ ही आपके इस पूरे मुद्दे पर राय क्या है, हम इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।